अपने हजबन के होते हुए एक लड़की ने एक बिजनेसमैन के साथ अफेर किया वो उसे ऐसा रासा दिखा दिए जहाँ पर सिफ डिस्ट्रक्शन था क्या एक बिजनेसमैन इससे उभर पाएगा या हम आज के हमारी मुवी तो एक हॉलिवड मुवी में देखेंगे आदमी को जो चीज करनी चाहिए उसे छोड़कर अगरों किसी और चीज के बीचे बागे तो इसके इफेक्ट क्या हो सकते है या हम इस मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो अचा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा अब इना खिजिदरी के एक्षपनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती हम हमारे में केरेक्टर जूलियन को देखते हैं जूलियन आज एक लड़की से मिला था उसका नाम था माइकल माइकल एक फ्री स्पिरिट थी उसे जो अच्छा लगता था कि सारी चीज़े वो कर डाल दी थी जूलियन एक बिजनेसमैन है तो उसे रूल्स के साथ चलना पड़ता है इन दोनों के बाद आगे बढ़बाती उससे पहले जूलियन की गल्फरेंड यहाँ पर पहुझ के जूलियन आज माइकल से फर्स टाइम मिला था और फिर भी उसे बहुत ही अमेजिंग लगी उसके जाने के बाद जूलियन अपने गल्फरेंड के साथ इंटिमेट होता है रात में अचानक से उसे बहुत ही बुरा सपना आया इस वज़े से वो अपनी गल्फरेंड को जाने के लिए कहता है आज कल वो बहुत ही अकेला था क्योंकि अभी अभी उसकी वाइफ ने उससे डिवॉस लिया है गर में डिवॉस के वेपर्स पड़े हुए है जिसे उसने अब तक साइन नहीं किया नेक्स डे जूलियन के बहुत इंपोर्टन मिटिंग थी इस मिड़ी में उनके क्लाइंट्स उसे गहते हैं कि अगर हमने आपको हायर किया तो आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट होगा उन्हें अपनी कंपनी के लिए बेस्ट मार्केटिंग प्लान चाहिए था तो इस वज़े से और एक फर्म को जाकर हो मिलने वाले थे जिनका वर्क अच्छा होगा उन्हें बुरा कंट्रेट मिल जाएगा जूलियन और सके कली इस सारी कंडिशन मान लेते हैं बहुत ही खुश थे और कंफिडेट भी थे कि कंट्रेक्ट उन्हें ही मिलेगा अब उन्हें सिर्फ सही से काम करना है और कोई भी ट्रबल क्रेट नहीं करना जूलियन के बॉस ने उससे बात किये रात में अपने सारे कलीश को लेकर वो पार्टी करने के लिए गया वो सबको कहता है कि जहाँ पर भी मैं काम करूँगा तुम सब मेरे साथ ही आओगे जूलियन के फ्रेंड्स में उसका लॉयर फ्रेंड भी था जो हमेशा उसे हेल्प करता था जूलियन के वाइफ ने डिवास पेपर्स भेजे है एबात भी उसे पता थी वो जूलियन के लिए सारी चीज़ों को हैंडल कर सकता था पार्टी के बात जूलियन अपनी मदर के पास आया वो मदर को इतना जादा विजिट नहीं करता तो मदर को इबात अच्छी नहीं लगती मदर ने कहा कि मैंने तुम्हारे बच्पन की रूम की सारी चीज़े निकाल ली है जैसे तुमने मुझे प्रॉमिस किया था तुम्हें रूम पेंट करना पड़ेगा जुलियन कहता है कि मैं एक आदमी को भेज दूँगा उसकी मदर इस बात पर गुस्सा होगी कहती है तुम हमेशा अपने पैसो का रोब नहीं जार सकते अपनी फैमिली को भी तुमें टाइम देना चाहिए एक्चुल में जुलियन की बच्वन में कुछ बुरा हुआ था इसी वज़े से एक काम वो नहीं करना चाहता था इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा एक रात काम से वापस आते हो जुलियन को फिर से माइकल दीखी उसका पीछा करता है एक ओपन टेटर में अपने फ्रेंज के साथ मूवी देख रही थी तो जुलियन भी उसके पास जाकर बेट गया माइकल को उसे देखकर बहुत अच्छा लगा फिल्म फ्रैंकस्टाइन थी इसके बारे में बात करते हो है माइकल जुलियन से गहती है फ्रैंकस्टाइन ने अपना खुद का मॉंस्टर क्रेट किया था जब उसने आएने में देखा तो खुद डर गया जुलियन इस बात पर सोचने लगता है अचानक से यहाँ पर माइकल का एक्स बॉइफरेंड आ गया उसके साथ जगडने लग गया उसे मारने भी वाला था तब ही जुलियन जोज से उसे पंच कर देता है टैकसी में बैठा कर उसे घर बेज़ दिया जुलियन ने बुचा कि वो था कौन कि तुम्हारा एक्स बॉइफरेंड था माइकल ने कहा कि ऐसा ही कुछ जुलियन के हाथ पर जोट आई थी तो माइकल उसके साथ घर आई उसे मलमबटी कर देती है जुलियन के घर में उसने एक बन रूम देखी जिससे खोलने के लिए पासवाट की ज़रूरत थी माइकल इसके बारे में उसे पूछती है पर जुलियन उसे कुछ भी नहीं बताता माइकल बुचती है कि क्या ये डाक रूम है तुम्हारा कैमेरा निकालो मेरी फोटोज निकालना माइकल ने कबड़े निकाले तो जुलियन उसके हाथ पर बहुत सारे कट्स देखता है जब वो छोटी थी तो उसके घर बर बहुत सारे प्रॉलम्स थे उसके मदर और फादर उसे मारा करते थे तो इसी वज़े से खुद को कट करने की आदद उसे पड़ गे अब बहुत सालों से उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया ये सब बताने के बाद माइकल यहां से जाने लग गए जुलेन जाता था कि वो रूख जाया और माइकल चली जाती है अगली दिन ओफिस में जुलेन से मिलने के लिए उसका लॉयर लैरी आया उसे गहता है कल रात किसी के साथ तुमने फाइट की थी वो आद में एक इमिग्रेंट है और कोई भी टरबल नहीं जाता तो इस वज़े से केस चला जाएगा तो उसे केरफूल रहने के लिए गहता है एक दिन जुलेन जब उन्हीं मदर के रूप मेंट करने के लिए आया हुआ था तो अपनी सिस्टर को नूटिस करता है सिस्टर का हजबन उसे बहुत मारा करता था तो कुछ दिनों के लिए यहां रहने के लिए आ गई थी अपने रूम में जुलियन ने एक नुजवेपर छुपा हुआ था जिसमें लिखा था दस साल की लड़के ने अपनी मदर को गैस लिख से बचाया यह देखकर वो ज़रा डिस्टर होता है तो भी उसे माइकल का खौल आया जो उसे मिलने के लिए बुलाती है रात में जब हैं मिले तो माइकल ने उसे अपनी गाड़ी में बेटने के लिए कह गाड़ी में बिठा कर उसके आग पर पट्टी बान देती है फिर उसकी ड्राइवर लड़की कोस ने आगे बुला लिया वो माइकल को किस करने लग गई थी माइकल ने जब पट्टी खोली तो बहुत ज़ादा गुसा हो गया वो निकल रहा था पर बहर बहुत बारीश थी तो माइकल ने उसे अंदर आने के लिए का जिलेन फिर गुसे में माइकल के साथ इंटिमेट हो जाता है माइकल उसे पुछती है कि लाइफ में कभी भी तुमने किसी से प्यार किया है जिलेन कहता है कि हा किया है माइकल ने बुचा या तुम्हारे डाक रूम का पास्वर्ड उसके पास था जुलियन कहता कि नहीं माइकल को जुलियन के लिए बुरा लगा क्योंकि उसे कोई भी अब तक समझ नहीं पाया इस रिलेशन्शिप में उस जुलियन के बारे में सब कुछ जानना चाहती थी अगले सुबा माइकल ने जुलियन को गिवट भेजा एक गिवट देखकर उसे बहुत अच्छा रगता है उसके कोवर कर भी नोटिस करती है कि जुलियन को एक गिवट देखकर जितनी खुशी हुए इतनी कभी भी नहीं होती जुलियन नों फिर ब्यूटिफुल से फूल लेकर माइकल के काम पर उसे मिलने के लिए आ रहे माइकल के असिस्टन ने कहा कि आज उसका एक्जिबिशन है तो तुम्हें वही पर मिलेगी एक्जिबिशन में जाकर जुलियन ने देखा तो माइकल किसी और को किस कर रही थी उसे पूछता है क्यों था कौन माइकल कहती कि हम बाद में बात करते हैं मैं तुम्हें सब को समझा दूंगी पर जुलियन को अभी बात करनी थी वो उसे शाम जगा पर लेकर गई वो कहती कि हूँ मेरा हस्बंड था मैं तुम्हें सब कुछ बताना चाहती थी पर तुम्हें सही तरीके से सुनना पड़ेगा मेरे हस्बंड को हमारे बार में पता है हमें एक अलग टाइप की रिलेशन्शिप है जिसमें यह सब अलावड है ये बात जुलियन को हस्बंड नहीं होती वो गुस्टा हो गया और यहां से चला जाता है रात में जब जुलियन अपनी मदर की घर पर आया तो सिस्टर का हस्बं सिस्टर को मा रहा था जुलियन इस वर बहुत ज़ादा गुस्टा हो जाता है और हस्बंड को उसने बहुत मारा जुलिन ने अपने सिस्टर से कहा मैं तुम्हें प्रामिस किया था कि तुम्हारी लिए गर बाई कर दूँगा सिस्टर कहती कि तब हम बहुत ही छोटे थे और तुम मुझे बार भी हाउस कीफ करने वाले थे माइकल कहता है कि मैं सिरियस हूँ तुम्हारी लिए बड़ा सा हाउस में बाई कर कर दूँगा तुम्हें अपने हजबन के साथ रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी अपने सिस्टर को बहुत सपोर्ट करता है इसके बाद जुलिन को पुलिस लेकर गए थे उसका लॉयर उसे छुड़ा लेता है लॉयर ने जुलिन को समझाया तुम्हारी सिस्टर का हजबन डारेक्ली कोमा में चला गया था अगर वो फिर से जल जाता है तो कोई भी प्रावलम नहीं होगा हम सब कुछ चीज़े मैनेज कर लेंगे जुलिन के बॉस ने उसे बहुत डाटा तुम्हें कमपनी के बार में सोचना चाहिए तुम्हारी इन सब चीज़ों की वज़े से डील हमारे हाथ से जा सकती है अगली दिन माइकल जुलिन के काम पर उसे मिलने के लिए आई पर जुलिन सेकुरिटी गाड़ की मदद से उसे बाहर निकल आ देता है माइकल की वज़े से जुलिन बहुत ही डिस्टब हो गया था अपनी कोवर कर के साथ भी अच्छी बात नहीं करता रात में माइकल जुलिन से मिलने के लिए उसके घर पर आई उसे कहती है मैं और मेरे हजबन में एक अजीब तरीके से अरेंजमेंट है हम एक दुसरे को पान करनी रखते है हम दोनों खुश रहना चाहते है हम दोनों जब एक साथ है तो एक दुसरे की लाइफ बिटर बना सकते है तुम मुझे पाना डिजर्व करते हो और मैं भी तुम्हें अपनी लाइफ में चाहती हो मैं तुमसे प्यार करूंगी पर सोसाइटी चीज तरीके से चाहती है वैसे नहीं वो अपनी रिलेशनशिप को कोई भी लेबल नहीं देना चाहती थी इसके बाद दुनों intimate हो गए जैसे भी situation थी ये जुलियन ने accept कर ली थी एक राद माइकल जुलियन को एक बहुत ही अच्छी से डेट पर लेकर गए उसे बुछती है लाइफ में तुम खुश कब होते हो क्यों तुम्हारा काम तुम्हें अच्छा लगता है जुलियन ने कहा कि इसे पैसे आ जाते है उसे बाकी चीज़ों के बारे में ज़्यादा पता नहीं है माइकल के साथ होना उसे बहुत अच्छा लगता है अगली दिन ओफिस में उसका लॉयर लैरी जुलियन से मिलने के लिए उसे कहता है या तुम्हारा माइकल के साथ अफेर जल रहा है ये बात अगर किसी को पता चली तो एक बड़ा डॉबल हो सकता है लैरी जुलियन को माइकल से ब्रेकउप करने के लिए कह रहा था पर जुलियन उस पर चुछ साह हो किया वैसा कुछ भी नहीं करने वाला तैंक्स गिविन पर जुलियन माइकल को अपनी फैमिली से मिलवाने के लिए लेकर रहता है उसके नेफ्यूज विगरा को बहुत अच्छी लगी थी जुलियन की सिस्टर ने कहा कि मेरा हस्बन ठीक हो चुका है उसके साथ रहना चाहती थी जुलियन ने कहा कि फिर से हो तुम्हें बहुत मारेगा इस तरीके की इन्वार्मेंट में तो अपने बच्चों को नहीं रख सकती मदर को लग रहा था कि सिस्टर को उसके हस्बन के पास वापस जाना चाहिए पर इस बात पर जुलियन और मदर में जखडा हो जाता है जुलियन को डिस्टब देखकर माइकल ने से का तुम अब पेन में हो पर तुमें इसको लेकर बात करनी चाहिए जो भी रास खोलने से तुम तर रहे हो यह तुमें खोल देने चाहिए इसे तुम एक better person बनोगे इसके बाद थोड़ा time गुजर जाता है एक राज Julian को बहुत ही अकेला लग रहा था वो Michael से मिलना जाता था पर Michael अपने husband के साथ busy थी उसे मिलने की जीद करता है पर Michael उसे मिलती नहीं वो फिर रात में किसी और लड़की के साथ intimate हो गया Michael उसे call करने की कोशिश करती है पर उसका call नहीं उठाता सुबह वो उसे मिलने के लिए आई तो Julian के साथ किसी और लड़की को notice करती है इस बात पर वो गुस्सा आऊगी कहती है तुम ऐसा कर कैसे सकते हो Julian ने कहा कि तुम भी तुमारे हस्बन के साथ हो अगर हम इसी टाइब के रिलेशन्शिप में है तो मैं भी किसी के साथ भी हो सकता हो Michael ने कहा कि हमारे हस्बन वाइफ के बीच में कुछ भी हो फिर भी ट्रांस्परेंस ही है Julian उसे अपने रूम का पासवर्ड भी नहीं देता Julian और भी जादा गुस्सा हो गया और Michael को बहुत बुरी-बुरी चीज़े कहता है Michael उसे स्लैप कर देती है Julian ने भी गुस्से में उसे स्लैप किया तो डारेक्ली नीचे गिर गई उसे जरा चोड आ गई थी Michael डिस्टब होकर एक पेन लेकर खुद को हर्ट कर देती है उसे Julian उस्पिटल में लेकर गया जब सारी सिचुएशन के बारे में Michael के हस्बन को पता चला तो जुलियन को धमकी देता है कि फिर से कभी भी उसके पास मत आना थोड़े दिनों बाद Julian Michael के घर पर आया उसके हस्बन से यह था है लास्ट टाइम में उसे मिलना जाता हूँ हस्बन ने उसे मिलने के लिए अलोग कर दिया जुलियन ने Michael को अपनी सेफ का पासवर्ट दे दिया एक लिटर हो Michael को दे कर गया था जिसमें लिखा था तुम एक ही परसन हो जिसके पास एक कॉम्बिनेशन है मैंने लाइफ में सही कला जो भी किया है यह सारा कलेक्शन तुम्हें यहां मिल जाएगा अब जैसा Michael ने उसे कहा था कि जीन चीजों से तुम डरते हो इनने तुम्हें फेस करना चाहिए तो यही करने के लिए अपनी मदर के पास उपहुचा उससे गया था कि जब मैं छोटा था तब तुमने सुसाइड करने का क्यों ट्राइ किया था गैस लिग में उसकी मदर मरने वाली थी पर जुलेन ने अपनी मदर को बचा लिया था सब लोगों कुनों ने का के सिर्फ ए एकसिटरंट था पर जुलेन की मदर सुसाइड करने वाली थी मदर ही सिंगल पैरेंट थी तो इस वज़े से उसे बहुत प्रेशर आता था उसने जो भी किया था इस वज़े से अपने आपको बहुत ही बुरा मानती है एक दूसरे को माफ करकर बहुत रोते है इनकी रिलेशेंशिप फिर से बहुत स्ट्रॉंग हो गई थी जुलिया नाम से कहता है हमेशा में लाइफ में चीजों से भागता रहो जो मुझे करना चाहिए मैंने कभी भी नहीं किया उसे हमेशा से इंट्रेस सिर्फ फोटोग्राफि में था वो सिर्फ पैसो के लिए अपना जॉब कर रहा था पर अब उसने सब को छोड़ दिया है पैसे उसके पास बहुत थे तो अपने पैसन को फॉलो करता है जो चीज सही है यही चीज वो आप करने वाला है माइकल के उसके लाइफ में आने के बाद उबरबाब भी हुआ उसे उबर भी गया उसी जीने की सही रहा दिखा कर जाती है इसे के साथ ये मूवी एंड होती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइफ और कमेंट जरूर कर दीजएगा ये बहुत सारी मूवी इस लिएक कर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम इसे मिलेंगे और एक निमुई के साथ तो तक लिए थैंक्यों और आप अपने आउका खैल रखिया